प्लीज मने चनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को तबाईए नई नी रेसिपी वीडियो को सबसे पायले देखने के लिए आज हम पलक की सबजी बनाएंगे यह रेसिपी सबको पसंद है आप घर पे आज जरूर ट्राइ करें बलाने के लिए वीडियो को पूरा एंट तक देखिए पहले कड़ाई पे तेल डाल देते हैं तेल गड़म होने के बाद डालका बोड़ी डाल देते हैं अब कई भी डालका बोड़ी यूज कर सकते हो इसको मिडियाम फ्लेम पे फ्राइ करेंगे फ्राई हो गया है इसको उठा लेते है उसके बाद एक चामच जीरा डाल लेते है इसको हलका स्था फ्राई करे फ्राई करने के बाद आलू बेंगन बरवट्टी डाल देते है इसको एक मीट के लिए मिडियाम फ्लेम में धाक के पकाएंगे पालक की जो नीचे बाले पोर्सन है वो आट करेंगे इसको वाइल करने से थोड़ा सा टाइम लगता है इसलिए पहले एड़ किया है इसको सब्जियों के साथ अच्छे से फ्राइ करेंगे उसके बाद प्याज और हरी मिच डाल देते है इसको भी ढख के पकाएंगे जब तक प्याज हलका ब्राउन न हो जाए इसमें एड़ करेंगे स्वाद के अनुसन नमक फिर इसको अच्छे से मिला ले हो गया है एड़ करेंगे पालक इसको अच्छे से मिला लेते हैं कि इसको अच्छे से मैंने धो लिया है इसमें एड़ करेंगे हेल्दी पाउडर लालमीच पाउडर और एड़ करेंगे जीरा पाउडर धनिया पाउडर इसको अच्छे से मिला ले मिलाने के बाद एड़ करेंगे पानी और एड़ करेंगे फ्राइड बोरी बोरी को हाथों से थोड़ा सा मैस कर लेते हैं इसको अच्छे से मिला लेते हैं मिलाने के बाद इसको ढख देते हैं जब तक पानी ना सूख जाए और अच्छे से सबजिया बॉयल ना हो जाए देखिए पूरी तरह से पानी सूख गया है इसको मैसार से थोड़ा सा मैस कर लेते हैं हमारा पालक की सबजी त्यार हो गया है सबजिया खाने में स्वास्त अच्छी रहती है तो आप घर पे जरूर ट्राइ करें मेरी रेसिपी आप लोगों कैसे लगे लाइक कमेंट स्यार करके जरूर बताए और मेरी चनेल को सब्सक्राइब करें करें लोगों करें टकरें झाल झाल